Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज का हमारा टॉपिक है डायग्नोसिस ऑफ प्रेगनेंसी। ये हमारा सेकंड पार्ट है। फर्स्ट पार्ट मैंने प्रोवाइड किया हुआ है, उस पार्ट की वीडियो की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर कुछ ना पता चले तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट मेंशन किया हुआ है, उसका लिंक, ठीक है, आप लिंक पर जाकर मैसेज करके पूछ सकते हो। अगर कोई भी डाउट हो आपको तो आप मैसेज करके पूछ सकते हो और कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर करूँगी। अगर किसी और टॉपिक के ऊपर video, care plan, case study चाहिए हो तो आप कमेंट करके बता सकते हो, मैं ज़रूर प्रोवाइड करूँगी। सो आइए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर जरूर करिएगा। सो आइए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। सेकंड पार्ट है ये हमारा। फर्स्ट पार्ट में जो हमने फर्स्ट ट्राइमेस्टर किया था, ठीक है, कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर के सिम्टम्स क्या होते हैं। अब ये है हमारा सेकंड ट्राइमेस्टर। ये thirteen to twenty eight weeks का होता है। इसमें सिम्टम क्या होते हैं, ऑब्जेक्टिव सिम्टम जो हम पेशेंट हमको बताता है, ठीक है, ऑब्जेक्टिव सिम्टम जो हम ऑब्जर्व करते हैं। सब्जेक्टिव सिम्टम क्या होते हैं, nausea, vomiting, frequency of micturition, ठीक है, बार बार वॉशरूम जाना, ठीक है। ऑब्जेक्टिव सिम्टम्स क्या है, क्विकनिंग फील होती है, ठीक है, फीलिंग ऑफ लाइफ, जिसमें हम जिसको हम हिंदी में बोलते हैं कि जब बच्चा लात मारता है, ठीक है, तो उसको क्विकनिंग बोलते हैं, जो मदर को फील होती है, ये ऑब्जेक्टिव साइन है, ठीक है। Denotes the perception of active fetal movement, इसमें फीटल मूवमेंट हमको फील होती है, ठीक है, वुमेन को फील होती है। It is usually felt about the eighteenth week, about two weeks early in multipara. इसमें क्या होता है, ये प्रीमी ग्रेविडा होती है, जिसको फर्स्ट बार प्रेगनेंसी हुई होती है, ठीक है, उसको ये फील होती है एटीन्थ वीक पर। जो मल्टी पैरा होती है, जिसको सेकेंड या थर्ड बेबी होता है, ठीक है, उसको टू वीक अर्ली मतलब सिक्सटीन सोलह वीक पर फील होगी। It appearance is a useful guide to calculate the A D O D, expected date of delivery, ठीक है। ये एक्सपीरियंस क्या है, अपीयरेंस क्या है, ये हेल्पफुल होता है कैलकुलेट करने में A D O D, expected date of delivery को कैलकुलेट करने में ये हेल्पफुल होती है, ठीक है। एक्सपेक्टेड डेट ऑफ डिलीवरी का फार्मूला में क्विकनिंग कैसे हेल्पफुल होती है, उस पर मैंने एक स्पेशल वीडियो प्रोवाइड की हुई है, उस वीडियो का लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, चेकआउट कर लेना। Progressive enlargement of the lower abdomen by the growing uterus एक सिम्टम और है, ठीक है, सेकंड ट्राइमेस्टर का, जिसमें क्या है, प्रोग्रेसिव इनलार्जमेंट होती है। इसमें क्या होता है, जो एब्डोमेन है वो ग्रो करने दिखता है, हमको विजिबल होता है कि मदर प्रेग्नेंट है, ठीक है। नेक्स्ट है chloasma. Pigmentation over the forehead and cheek में appear at about twenty four week. Twenty four week में पे आकर क्या होता है, हमको कोलाज्म अपीयर होता है। कोलाज्म का मतलब पिगमेंटेशन होती है, ठीक है, फोरहेड पर और चीक्स पर।
नेक्स्ट है एब्डोमिनल फाइंडिंग। एब्डोमिनल फाइंडिंग में क्या होता है, लाइना निग्रा एंड स्टेयर, जो रैशेस हो जाती हैं एब्डोमेन पर, ठीक है, उसको लाइना निग्रा बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है इंक्रीज फंडल हाइट, जो फंडल हाइट इंक्रीज हो जाती है एब्डोमिनल फाइंडिंग्स में, ठीक है। तो ये थे सेकंड ट्राइमेस्टर। नेक्स्ट है हमारे पास लास्ट ट्राइमेस्टर और थर्ड ट्राइमेस्टर, जो होता है twenty nine to forty weeks का के आसपास होता है, ठीक है। इसके सिम्टम्स क्या हैं, एमिनोरिया परसिस्ट रहता है इसमें, ठीक है। Enlargement of the abdomen, lightening, ठीक है, जो थर्टी एट वीक पे आके लाइटनिंग होती है, ठीक है। लाइटनिंग का मीन्स जो फीटस है वो लोअर पोर्शन पर आ जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है frequency of micturition and fetal movements इसमें अपीयर होती हैं। साइंस क्या है, कुटेनियस चेंजेस आती हैं इसमें। कुटेनियस चेंजेस मतलब कि स्किन चेंजेस आती हैं, ठीक है, मोर प्रोमिनेंट होती हैं, ठीक है। इसमें पिगमेंटन जो है इंक्रीज हो जाती है एंड स्टेयर्स जो है इंक्रीज हो जाती हैं। नेक्स्ट है uterine shape is change from cylindrical to spherical beyond thirty six week. Thirty six week पर आकर क्या होता है, यूट्रस की जो शेप है वो चेंज हो जाती है, सिलेंड्रिकल से स्फेरिकल हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट है फंडल हाइट इंक्रीज हो जाती है, एफ एस एच मतलब fetal heart sound, hear fetal heart sound सुनने लगती है, ठीक है। Contractions are more evident, contractions आती हैं, बढ़ती हैं, ठीक है। फीटल मूवमेंट ईजिली फील्ड, और जो फीटल मूवमेंट्स है वो हम ईजिली फील कर सकते हैं, ठीक है। गाइस ये था हमारा आज का टॉपिक, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में नए वीडियो के साथ। Thank you for watching my video.